वो जुमला था, उन्होंने तो खुद एक्सेप्ट करा है कि हम 400 पार ले आएँगे और हम संविधान को बदल बदल देंगे। जितने भी मीडिया हैं उनको खरीद लिया गया है, जो मेजर जो टीवी मीडिया है या और इवन जो इंडिपेंडेंट मीडिया उनके ऊपर अटैक किया जा रहा है, उनको सेंसर किया जा रहा है।
आप कहते हैं जाकर के पकौड़ा तलिए, पकौड़ा भी तलने के लिए प्याज कितना कीमत है वो भी खोखला है, खोखला है। अगर 400 नारा का अगर ये वादा सच्चा है।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से अनंत कुमार हेगड़े के बयान के बाद जो है यहाँ पे एनएसयूआई के जो छात्र हैं वो प्रदर्शन पे उतर आए हैं। लगातार वो कह रहे हैं कि हम संविधान में संशोधन नहीं होने देंगे। उसके बाद जो उनका जो बयान आया है उसके बाद भाजपा ने सीधे तौर पर ये बोल रही है उनका अपना निजी मामला है, जो उनकी निजी टिप्पणी है, हम इसमें कोई शामिल नहीं है। इसके बाद लगातार यहाँ पे प्रदर्शन पे उतर आए हैं और यहाँ पे अगर आप देखें तो जो तस्वीरें देखें, इनको प्रदर्शन भी नहीं करने दिया जा रहा है क्योंकि एक सौ चवालीस धारा के तहत आप इकट्ठा नहीं हो सकते हैं, प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पुलिस तैनात हो चुकी है, बैरिकेडिंग यहाँ पे पहले से ही कर दी गई है क्योंकि आगे इनको नहीं जाने दिया जाएगा। उसके बाद सीधे तौर पर जनता से ही बातचीत करने की हम कोशिश करते हैं कि क्या संविधान बदलना इतना आसान हो गया है।
उन्होंने तो खुद कहा था कि ये जो हमने जो 2014 से पहले कहा था कि ये इतने करोड़ लाएँगे और इतने काले धन लाएँगे, वो जुमला था, उन्होंने तो खुद एक्सेप्ट करा है। और ये भी बात है कि जो हमारे प्रधानमंत्री जी कहते थे कि हम 14 में पावर में आने के बाद जो स्विस बैंक का अकाउंट का डिटेल्स लेकर आएँगे, पर आज वो हमारे देश में जो एसबीआई का जो इलेक्टोरल बॉन्ड है वो एसबीआई के अकाउंट नहीं डिटेल ला पा रहे हैं। वो भी उनके लिए कम से कम इतना भारी हो पा रहा है कि चार महीने का वक्त मांग रहे हैं, वो भी इलेक्शन के बाद। तो जो स्विस बैंक की डिटेल्स लाने की बात कर रहे थे, आज वो एसबीआई के डिटेल्स नहीं ला पा रहे। और उन्होंने तो खुद कहा था कि ये सारे जुमले हैं। तो ये सब इलेक्शन से पहले लोगों का भ्रमण करने का, ये भ्रम करके लोगों का वोट्स ले लिया, उसके बाद अब वो भूल गए। जहां तक बात है नेशनल कास्ट सेंसस की भी बात करते हैं तो हमारे होम मिनिस्टर 2019 के इलेक्शन से पहले उन्होंने कहा था कि हम आते ही पावर में नेशनल कास्ट सेंसस करेंगे, बट हमारा देश आज पूरा वो जो ओबीसी पिछड़ा वर्ग है वो चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि नेशनल कास्ट सेंसस करो। जहां जैसे हमारे राहुल गांधी जी कहते हैं कि नेशनल कास्ट सेंसस होना चाहिए, वैसे ही हम चाहते हैं कि हमारे देश में नेशनल कास्ट सेंसस हो, जिससे एक मिरर की तरह क्लियर हो जाए कि कौन गरीब है, कौन पिछड़ा है, कौन कमजोर है।
लेकिन उनका कहना है कि जो भाजपा, जो CONGRESS, उन्होंने भी तो अनावश्यक चीजें ऐड करी हुई है ना, उसमें हिंदू को दबाने का काम करा है।
क्या अनावश्यक के कुछ नहीं है। हमारा देश एक सेकुलर कंट्री है। सेकुलर कंट्री होने का मतलब होता है कि हमारे देश में सभी धर्म के लोग बराबर हैं। जैसे डिफेंस हो या पुलिस हो, वहां पे सारे लोग, कोई भी धर्म का हो, चाहे वो सिख हो या मुस्लिम हो या ईसाई हो या हिंदू हो या बौद्ध हो, सब इक्वल है। पर अगर ये सेकुलर वर्ड अगर हट जाएगा तो हमारे देश में ऑब्वियसली जो एक पर्टिकुलर रिलीजन के लोग हैं उनको ज्यादा फेवर किया जाएगा। और अगर हमारा भी अगर सेकुलर कंट्री है, it means, it means कि, कि हमारे देश में सारे रिलीजन को इक्वल रिप्रेजेंटेशन, इक्वल राइट दिए गए हैं। बस हम यही कहेंगे कि हमारा देश बहुत ही अच्छा है, सेकुलर कंट्री है, जहाँ पे ऐसा कोई धर्म के ऊपर कोई ऐसा बवाल नहीं होता है। पर अगर मनुस्मृति और ये अगर ये सब जितने भी ये चाहते हैं कि हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन बदले, इससे हमारे ऊपर हम हम जैसे स्टूडेंट, हमारे युवा, हमारे लोगों के ऊपर अटैक है।
हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है उसको खत्म करने के लिए ही ये सब उनके कहना है और वो जो कह रहे हैं वो करने वाले अगर आके करेंगे तो हमारे लोकतांत्रिक जो हक है हमारे उस पर अटैक है, उसको ये खत्म करना चाहते हैं। बहुत बहुत हम बस यही चाहते हैं कि हम जैसे हमारी आवाज़ को ऊपर तक पहुंचाएं, क्योंकि हमारी मीडिया जो जो संविधान का जो चौथा स्तंभ है उनको कमज़ोर किया गया।
अगर 2000 हाँ।
आज आज आप देख लीजिए जितने भी मीडिया हैं उनको खरीद लिया गया है, जो मेजर जो टीवी मीडिया है या और इवन जो इंडिपेंडेंट मीडिया उनके ऊपर अटैक किया जा रहा है, उनको सेंसर किया जा रहा है।
हम्म।
तो हमारे ये जो सम, जो हमारे लोग हैं उनके बातों पे, उनके लफ्ज़ पे लगाम लगाने की बात किया जा रहा है, उनको बोलने नहीं दिया जा रहा है। तो हम हम इससे बहुत आ, मतलब लाइक हमारे लिए बहुत अच्छी बात नहीं है कि हमारे हमारा फ्रीडम इंडेक्स जो है 140 के आसपास है, तो वर्ल्ड में हम इतने पीछे हैं कि हमारे जो मीडिया को वहाँ पे बोलने की आज़ादी नहीं है, हमारे लोगों के जवान पे भी अधिक ये ताला लगा रखा है इन लोगों ने।
हाँ। हाँ। हाँ।
वहाँ से यही चाहते हैं कि हम हमारी मीडिया तो स्ट्रांग हो जाए बस।
हाँ।
Thank you.
अगर 2024 में भी भाजपा आती है तो क्या संविधान को खतरा होने वाला है?
संविधान तो वैसे आ, मतलब जैसे कि अगर ये कह रहे हैं कि हम 400 पार ले आएंगे और हम संविधान को बदल बदल देंगे, ऑब्वियसली ये हमारे लिए एक खतरे की बात है, क्योंकि हम सम, सम, हम ये संविधान हम सबका है, अगर इसको बदलेंगे तो ये हम कैसे सहेंगे, ये हम सब पे अटैक है फिर।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो हमें इस सब के लिए इसके बारे में सोचना चाहिए, हमारे हमें इसके बारे में ज़रूर सोचना चाहिए कि अगर संविधान अगर बदला जाएगा और खासकर ये जो हमारे जो संविधान में कुछ भी, भी अगर अगर रिजर्वेशन की बात हटाया जाए या अगर सेकुलर वर्ड हटाया जाए तो ये सब जो है हमारे लिए हमारे संविधान को मजबूत करती है।
हाँ। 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 अभी की स्थिति देखें तो आप लोगों को आगे तक भी नहीं जाने दिया, पहले ही बैरिकेटिंग कर दी गई और पुलिस तैनात है, मतलब क्या प्रदर्शन करने में भी अब रोक लगा दी जा रही है?
ऑब्वियसली प्रदर्शन करने पे भी हमारे रोक के हमारे हमें बोलने पर भी पाबंदी लगाई गई है, हम नहीं बोल सकते हैं। आज के डेट में अगर हम कुछ भी बोलते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे तो हमें वहाँ पे सेंसर कर दिया जाता है। आप देख रहे हैं कि अगर कोई भी अगर स्टूडेंट है या कोई आके अपनी बात को रखता है तो उसको रखने नहीं दिया जाता है, उन्हें सेंसर किया जाता है और इवन उनके ऊपर पुलिस कार्रवाई किया जा रहा है बेमतलब का।
हम्म। हाँ। हाँ। लेकिन आप भी तो स-, वो कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, जब आपको पता है कि 144 धारा लगी हुई है फिर भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं।
हमारे संविधान जो है हमारे हम सबको हक देता है कि आप हम अपना ये PROTEST कर सकते हैं, राइट।
हम्म।
तो हमारा हम अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन ओनली कि हम लोग अपना PROTEST करने की बात कह रहे हैं, हम अपनी बातों को सुनवाना चाहते हैं, लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, क्योंकि जो हमारे जो और लोग हैं जो हमारे दूर दराज से इलाके में रहते हैं उनको ये बात शायद से उन्हें ना ना पहुंच पाई हो, बट हम ये चाहते हैं कि हम उन्हें पहुंचाएं ये बात कि देखिए अगर संविधान में अगर कोई भी फेरबदल किया जाता है तो इनसे हम सबको नुकसान है।
हम्म। हम्म। तो सीधे तौर पर ये बोल रहे हैं कि अगर संविधान में फेरबदल किया जाता है तो इससे हम लोगों को, आम जनता को ही
बहुत बहुत शुक्रिया।
जो कहते हैं आरएसएस के जो मेन लोग हैं, जो ये चाहते हैं कि हिंदूवादी कहते हैं, आज भी हिंदूवादी सोच पे वही हिंदुस्तान को चलाना चाहते हैं, इस कॉन्स्टिट्यूशन को बदलना चाहते हैं, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन कभी भी कहते कोई सोच और कॉन्स्टिट्यूशन को कोई नहीं बदल
नुकसान होगा।
अच्छा बीजेपी क्यों जोर दे रही है संविधान को बदलने के लिए?
सकता है।
क्योंकि देश में बहुत मुद्दे हैं, गरीबी है, महँगाई है, बेरोजगारी है, उन पर भी बात कर सकते हैं।
हाँ, वही तो सवाल है। हम जितने भी सारे आज स्टूडेंट यहाँ पे एकत्रित हुए हैं, हमें ये पूछना है कि जब हम पीएचडी कर करके किस ये यूनिवर्सिटी से, मैं जेएनयू से हूँ, जब मैं पीएचडी करके निकलता हूँ तो साहब नौकरी कहाँ है? आप कहते हैं जाकर के पकौड़ा तलिए। पकौड़ा भी तलने के लिए प्याज कितना कीमत है वो भी देखा जाए, तेल की क्या कीमत है, ये हम कहाँ से लाएँगे? और क्या हमारे पेरेंट्स ने, जो हम किसान के बेटा हैं, जब हम बिहार से चल करके आते हैं, मेरे पेरेंट्स ने सिर्फ यहाँ भेजा है कि आप जा करके पीएचडी कर करके आए, जो एक उम्मीद लगा करके मेरे माता पिता घर पर बैठे हैं, वो इसलिए बैठे हैं कि कल मेरा बेटा जब जेएनयू से पढ़ के आएगा या डीयू से पढ़ करके आएगा तो वो एक अच्छी जॉब मिलेगा। लेकिन जॉब कहाँ है? जितने भी हायर एजुकेशन है वो कट कर दिए गए। अभी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद फेलोशिप क्या आते ख़त्म कर दिया गया। अभी चार रोज़ पहले वो देखिए कि फाउंडेशन ही ख़त्म कर दिया गया। मौलाना अबुल कलाम एजुकेशन फाउंडेशन ही ख़त्म कर दिया गया, जिसमें क्या आते हैं वो वेलफेयर का काम होता था, जिसमें बच्चों को सिखाया जाता था, जिसमें बच्चों को पढ़ाया जाता था। माइनॉरिटी के लोगों को सिख, ईसाई, मुस्लिम, बौद्ध धर्म जो छः कास्ट के लोग आते हैं उनको बताया जाता था कि उनको त, उनके एजुकेशन में, उनके क्या आते हैं फलाह बहबूद में उनके चीज़ों को बताया जाता था कि आप क्या आते हैं कैसे तरक्की करेंगे।
तो आपको लगता है कि MODI सरकार जो है शिक्षा को कमजोर करना चाहती है, कमजोर कर रही है?
चाहती नहीं है, वो ऑलरेडी कर चुकी है।
हाँ। अच्छा।
वो ऑलरेडी आप जब डाटा निकाल करके देखेंगे तो हर रोज़, अभी एक महीना पहले आईआईटी दिल्ली में सुसाइड, एक हमारे छात्र ने सुसाइड किया, जिन्होंने लिखा, जब उनके सुसाइड नामा को आप जा करके पढ़िएगा कि उन्होंने क्या आते हैं अपने सारे सुसाइड नामा में लिखाया कि हिंदुस्तान में ये हिंदुस्तान में ये हिंदुस्तान डेमोक्रेसी से ये बीजेपी नहीं चलाना चाहती है, जिसको आज ये लोगों ने क्या आते हैं अपने ज़बान से उगल भी दिया कि ये हिंदुस्तान में हम, ये हिंदुस्तान के जो डेमोक्रेसी है, जो सेकुलरिज्म वर्ड है, मैं क्या आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से बदलना चाहता हूँ। तो ये खतरा आज का नहीं है, ये तो चौदह के बाद जीतने के बाद जितने भी इनके खोखले नारे हुए, कहा कि हम नौजवानों को जॉब देंगे, कहाँ है जॉब? आप बताइए क्या आते जॉब मिली? ओबीसी के लोग को क्या आते सर्च किया जाए, हर जगह क्या आते हैं, हमारे यूनिवर्सिटी में चलिए जो माइनॉरिटी के लोग हैं, कुछ एक हुपा सेंटर है जहाँ अरबी है, फारसी है, उर्दू है और ये हिंदी है, उसमें भी लोग आज माइनॉरिटी के लोग नहीं आ पा रहे हैं। बीए में एडमिशन हुआ, पैंतीस लोगों का हुआ, उसमें माइनॉरिटी सिर्फ और सिर्फ क्या आते हैं और ख़ासतौर मुस्लिम स्टूडेंट सिर्फ एक है। ये कहाँ जाएंगे? इसी हमारी इस यूनिवर्सिटी से नजीब गायब हो गया, आज तक पता नहीं चला।
एक, एक नेता का कुत्ता गायब हो गया, यहाँ से खोज करके ला दिया गया। हमारे भाई कहते हैं उमर खालिद, जिनको कॉन्स्टिट्यूशन के सामने गोली चलाया जाता है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के सामने गोली चलाया गया और क्या कहते हैं उनको जेल में डाल दिया गया। और आज क्या कहते हैं बीजेपी सरकार जितने भी जितने भी प्रिजनर्स हैं उनसे पूछा जाए कि आप उनको किस जुर्म में आप जेल डाले हैं, क्या उनकी गलती है? क्या ये गलती है कि वो किसान की आवाज़ उठा रहे थे? क्या ये गलती है कि वो महिलाओं के साथ खड़े थे? क्या ये गलती है उस उस हमारी बहन की जो आप हिंदुस्तान के लिए तमगा और मेडल लेकर के आए, आप उनके उनकी आवाज़ में आवाज़ हम बन करके जाते हैं, आप हमें जेल में डाल देते हैं? तो उनके डराने से हम डर नहीं जाएँगे। हम गांधी के मानने वाले लोग हैं, हम अंबेडकर को मानने वाले लोग हैं, हम अबुल कलाम आज़ाद को मानने वाले लोग हैं, हम फूले को मानने वाले लोग हैं और हमेशा हम जय भीम का नारा लगाते हैं और हमेशा कहते हैं कि ये जो मनुवादी सोच है, ये जो कहते ताकत लेकर के आए हैं, जब कहते हैं कहा जाता है हमारे धर्म में कि फिरौन का नहीं चला है तो इसका भी नहीं चलेगा, और उसके बाद हर इंसान को जवाल देखना और इंसान को दिखना चाहिए कि मेरी जो ज़मीन है वो कब खिसकेगी। ये वक्त आ गया है, ये घबराए हुए हैं, ये 24 का इलेक्शन है, इनको घबरा दिए हुआ है। आप सामने देख लीजिए, उन्होंने एक क्या आते हैं अपने नेता को भेजा और दो, दो चौबीस घंटा भी नहीं हुआ, 24 घंटा भी नहीं हुआ, उन्होंने वापस कर दिया कि सर हम नहीं लड़ सकते। आप इतना घबराए क्या हुए? आप बिहार में देख लीजिए, हर जगह तोड़ने का काम करे, जोड़ने का काम कहीं नहीं कर।
ये 400 पार का नारा जो लग रहा है भाजपा का।
खोखला है, खोखला है। अगर 400 नारा का अगर ये वादा सच्चा है तो फिर हमको उसी से देखना होगा कि जब ये जब वो क्रॉस कर जाएँगे, जो इतना जहर डाल चुके हैं हिंदुइज्म का लोगों के बीच में कि ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये माइनॉरिटी के लोग हैं, फिर भी क्या आते हैं हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी के डेमोक्रेसी बचाने वाले लोग हैं, फिर भी इस हिंदुस्तान में सेकुलरिज्म की बात करने वाले लोग हैं। जनता क्या आते हैं एक दूसरे एक दूसरे के बीच में जो नफरत डालते हैं, कहा जाता है कि सियासत में कभी सोच नहीं मरती है, सोच हमेशा जिंदा होता है। जो गांधी ने सोच लेकर के आया था उसके सोच को आप खत्म नहीं कर सकते हैं। गांधी ने कहा था कि हम ही, हम हिंदुस्तान में उस आदमी को देखना चाहते हैं जो जो सफ के सबसे पीछे आखिरी सफ में बैठा हुआ है। तो हम उस सोच को क्या आते हैं, हम इस हिंदुस्तान में बुलंद करना चाहते हैं, इस मनुवादी सोच को नहीं। ये बीजेपी के जो लोग सोचे हैं कि हिंदू पूरा हिंदूकरण हो जाए, भगवा भगवाकरण हो जाए, हम उस सोच को बिल्कुल खारिज करते हैं। ये हिंदुस्तान चलेगा तो कॉन्स्टिट्यूशन से चलेगा, ये हिंदुस्तान चलेगा तो भीमराव अंबेडकर के सोच से चलेगा, फूले के सोच से चलेगा और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के सोच से चलेगा।
यहाँ पे सीधे तौर पर ये लोग कह रहे हैं कि हम जो है मनुवाद जो है, जो भाजपा सरकार लाना चाह रही है, भगवाकरण करना चाह रही है, उसको हम नहीं लाने देंगे। जिस तरीके से बाबा साहब ने संविधान चला उससे ही देश चल सकता है और उसी को लेके यहाँ पे लोग प्रदर्शन कर रहे थे। आईवाईसी में हम मौजूद है, उसी को लेके प्रदर्शन कर रहे थे और कहा जा रहा है कि संशोधन नहीं होने देंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि अगर संशोधन हुआ तो शायद कहीं ना कहीं सेकुलरिज्म खत्म हो जाएगा और हिंदुत्व आ जाएगा, तो वो नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे तमाम और भी जो धर्म के लोग रहते हैं। अब देखना है किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, क्योंकि प्रदर्शन करने तक पर रोक लगाई जा रही है। बाकी आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ।